VHNEWS, सबसे अलग।
नमस्कार, आप देख रहे हैं VHNEWS और मैं हूं आपके साथ आपका फ्रेंड हेमंत वरुण। दोस्तों, इन दिनों 2019 WORD CUP को लेकर भारतीय टीम सेमीफाइनल में पहुंचने के बाद महेंद्र सिंह धोनी के रिटायरमेंट की खबरें अब सामने आने लगी हैं। जी हां, महेंद्र सिंह धोनी भले ही लकी कप्तान रहे हों भारतीय टीम के, लेकिन अब स्थितियां महेंद्र सिंह धोनी को लेकर कुछ ऐसी बन रही हैं कि WORD CUP 2019 के बाद वो रिटायरमेंट ले सकते हैं। यूं तो टेस्ट फॉर्मेट से उन्होंने रिटायरमेंट 2014 में ले ही लिया, 2017 में उन्होंने कप्तानी भी छोड़ दी, लेकिन इस बीच अब अटकलें तेज इस वजह से हैं दोस्तों क्योंकि हाल ही में 2019 में जो उन्होंने प्रदर्शन किया वो बेहद निराशाजनक रहा। क्रिकेट के भगवान सचिन तेंदुलकर ने भी उनकी परफॉर्मेंस पर सवाल खड़े कर दिए और फिर सोशल मीडिया पर लगातार वो ट्रोल होते रहे। खैर, इन सब के बीच मैं आपको एक जानकारी अहम दे दूं कि महेंद्र सिंह धोनी का WORD CUP में कुछ खास प्रदर्शन आज तक रहा नहीं। जी हां, ये सच बात है क्योंकि 2011, 2015 और अब 2019 में यानी कि 3 WORD CUP महेंद्र सिंह धोनी ने खेले हैं, लेकिन इन तीनों WORD CUP में और अब तक के इन 7 मैचेस 2019 में उन्होंने कोई भी शतक नहीं जड़ा है। 2011 में उन्होंने कुल 241 रन बनाए थे, जिसमें भारतीय टीम को WORD CUP तो हासिल हो गया कैप्टन कूल की बदौलत, लेकिन उनका प्रदर्शन वहां पर भी कुछ खास रहा नहीं। सर्वाधिक SCORE 91 रहा था। 2015 की अगर बात कर लें दोस्तों तो 2015 में और ज्यादा वो डाउनफॉल की स्थिति में चले गए, क्योंकि उस वक्त उनका 237 टोटल रन रहा WORD CUP में और उनका सर्वाधिक 85 SCORE रहा WORD CUP के मैच में। उसके साथ साथ अब तक की बात कर लें दोस्तों तो 223 रन अब तक कुल वो 2019 के अब तक के मैचेस में यानी कि बांग्लादेश के खिलाफ तक वो 223 रन बना चुके हैं और उनका जो स्ट्राइक रेट है वो 93.30 हो चुका है। इससे पहले के मैच की अगर बात करें तो स्ट्राइक रेट भी बेहद कम था और इसी वजह से सचिन तेंदुलकर ने उनको लेकर सवाल खड़े कर दिए कि आखिर धोनी कर क्या रहे हैं। बहरहाल, ये एक आंकड़ा मैंने आपको बताया कि महेंद्र सिंह धोनी ने आज तक WORD CUP में यानी कि ICC world cup trophy में कोई भी शतक नहीं जड़ा है, जो कैप्टन कूल के लिए, भारतीय टीम के कप्तान के लिए एक रिकॉर्ड है। दोस्तों, मेरी ये खबर आपको कैसी लगी, आप इसको आगे शेयर कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं और आपको अच्छा लगता है तो आगे बढ़ाने के बाद इसको सब्सक्राइब करके मुझको और भी ज्यादा मदद दे सकते हैं। नमस्कार।